अगर आप बैंकों में एफडी करना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि 2023 आने से पहले बैंकों के काफ़ी सारे बैंकों ने अपना एफडी का इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है। तो आज मैं आपको उन सभी बैंकों के बारे में बताने वाला हूं जिन्होंने अपना एफडी इंटरेस्ट रेट बढ़ाया है। तो सबसे पहला बैंक है आईसीआईसीआई बैंक, जिन्होंने यहाँ पे सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट कर दिया है। तो अभी यहाँ पे ईयर एंड बम्पर अनाउंसमेंट किया है सात परसेंट का एफडी रेट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिसमें आप पंद्रह महीने से लेके पाँच साल के बीच में रखते हैं तो आपको सात परसेंट का ब्याज मिलेगा। सीनियर सिटीजन है तो उसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा, zero point two five percent. अगला बैंक है पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक ने भी अपना एफडी इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है। यहाँ पे अगर आप छः सौ छियासठ दिन के लिए एफडी करते हैं तो उसमें आपको eight point one zero percent का पर एनम इंटरेस्ट रेट आपको देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पीएनबी ने हाल ही में भी अनाउंसमेंट किया है एफडी के लिए। तो अगर आप पीएनबी बैंक में अगर आपका अकाउंट है तो छः सौ छियासठ दिनों के लिए एफडी करते हैं तो उसमें आपको eight point one zero percent का एफडी आपको देखने को मिल जाएगा, इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा। वहीं पे एचडीएफसी बैंक भी कम नहीं है। एचडीएफसी बैंक ने भी यहाँ पे एफडी इंटरेस्ट रेट को दोबारा इंक्रीज कर दिया है। अभी इन्होंने सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट कर दिया है पर एनम। अगर आप पंद्रह मंथ से लेके दस साल के बीच में अगर आप एचडीएफसी बैंक में फिक्स डिपॉजिट यानी एफडी करते हैं तो उसमें आपको सात परसेंट तक का ब्याज आप इंटरेस्ट रेट पा सकते हैं। अगला बैंक है सीएसबी बैंक, इन्होंने भी यहाँ पे एफडी इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया है। अगर आप इनके सात सौ पचास दिन तक एफडी करते हैं इनके बैंक में, सीएसबी बैंक में, तो आपको मिलता है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट। अगला बैंक है बंधन बैंक। बंधन बैंक ने भी अपना एफडी इंटरेस्ट रेट अभी बढ़ा दिया है। अगर आप बंधन बैंक में एक साल से लेके सात मंथ बाईस दिन तक अगर आप पैसे रखते हैं, यानी कि छः सौ दिन तक पैसे रखते हैं, एफडी करते हैं, तो उसमें सीनियर सिटीजन के लिए आठ परसेंट का यहाँ पे इंटरेस्ट रेट मिलेगा और अदर पर्सन के लिए सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का इंटरेस्ट आपको मिलेगा एफडी के ऊपर बंधन बैंक में। अगला बैंक है इंडसइंड बैंक। अगर आप इंडसइंड बैंक में अकाउंट ओपन करते हैं, इंडसइंड बैंक में अकाउंट है, तो इन्होंने भी यहाँ पे अट्रैक्टिव रेट्स लेके आए हैं एफडी के ऊपर। अगर आप इंडसइंड बैंक में एफडी करते हैं, इंडसइंड बैंक में दो साल एक महीने पैसे रखते हैं, एफडी करवाते हैं, तो इसमें आपको सीनियर सिटीजन के लिए मिलेगा सेवन पॉइंट एट फाइव परसेंट का और अदर पर्सन के लिए मिलेगा seven point two five percent का। अगला बैंक है आईडीबीआई बैंक। आईडीबीआई बैंक में अगर आप सात सौ दिनों के लिए एफडी करते हैं तो उसमें आपको seven point six zero percent का इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा एफडी के ऊपर। तो काफ़ी अच्छा एफडी है। अगर आप आईडीबीआई बैंक के कस्टमर हैं तो आप इसमें एफडी कर सकते हैं। आपको सात सौ दिनों के लिए आपको एफडी करेंगे तो आपको seven point six zero percent का इंटरेस्ट देखने को मिलेगा।
अगला बैंक है कैनरा बैंक। कैनरा बैंक में अगर आप छः सौ छियासठ दिनों के लिए एफडी करते हैं तो उसमें आपको मिलता है seven point five zero percent का इंटरेस्ट रेट। कैनरा बैंक एक गवर्नमेंट बैंक है, इसमें भी ज़बरदस्त आपको ऑफर देखने को मिल रहा है। अगर आप छः सौ छियासठ दिनों के लिए एफडी करते हैं कैनरा बैंक में तो seven point five zero percent का इंटरेस्ट देखने को मिलेगा। अगला जो बैंक है वो है bank of India. Bank of India bank में सात सौ सतहत्तर दिन के लिए अगर एफडी करते हैं तो उसमें आपको अदर पर्सन के लिए मिलता है seven point two five percent और सीनियर सिटीजन के लिए मिलता है seven point seven five percent per annum, यानी कि सात सौ सतहत्तर दिनों के लिए फिक्स है। इतने दिनों के लिए एफडी करते हैं तो आपको तो आपको ये इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा। तो अभी हाल ही में काफ़ी सारे बैंकों ने अपना इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज किया है, तो इनमें से आप किस बैंक में आपका अकाउंट है मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।